आज मैं आपके लिए non fried bread pakora recipe लेकर आई हूँ। बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। जो लोग ऑयल खाना पसंद नहीं करते हैं, उनके लिए बेस्ट ऑप्शन है। तो चलिए देख लेते हैं कैसे बनाते हैं इसको। सबसे पहले मैंने एक आलू उबला हुआ ले लिया है, जिसको मैंने थ्री पार्ट्स में डिवाइड कर लिया है। अब इसमें मैंने डाला है आधा चम्मच garam masala. इसमें डाला है मैंने एक चम्मच नमक, आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। अब इसमें डाला है मैंने आधा चम्मच अमचूर पाउडर और इसमें डाला है आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप आलू को कद्दूकस भी कर सकते हैं और देखिए इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है मैंने। अब बनाएँगे हम बेसन का बैटर। ये मैंने एक कटोरी बेसन लिया है। अब इसमें ऐड करेंगे मसाले। एक चम्मच नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। वन फोर्थ टेबल स्पून हींग डालेंगे, इससे बैटर में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आ जाएगा। अब इन सबको मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें पानी मिक्स करेंगे। मेज़रमेंट बहुत इजी है। जिस कटोरी से हमने बेसन लिया है, उसी कटोरी से हम एक कटोरी भर के पानी ऐड कर देंगे, लम्स निकाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये मैंने one fourth table spoon baking soda डाला है, इससे थोड़ा सा फ्लफ़ी हो जाता है और ये रेडी है बैटर। अब हम सैंडविच को रेडी कर लेंगे। अब थोड़ा सा हरा धनिया ऐड कर लेते हैं। अगर आपका मन है तो आप इसमें पनीर भी ऐड कर सकते हैं और ये रेडी है। अब इस फिलिंग को हम ब्रेड पर अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। एक इक्वल लेयर हम इसके ऊपर अच्छी तरह फैला लेंगे। दूसरा स्लाइस इसके ऊपर रखेंगे और थोड़ा सा इसको प्रेस कर देंगे। अब हम इसको बैटर में डिप करेंगे। बैटर में इसको दो तीन बार पलट कर डिप करना है, जिससे कि अच्छी तरह से कोटिंग हो जाए। अब गैस की तरफ़ चलते हैं। यहाँ पर मैंने पैन रख दिया है, आप तवा भी ले सकते हैं और इसके ऊपर हम ऑयल डाल देंगे। आप घी या बटर भी यूज़ कर सकते हैं और इस ऑयल को हम चारों तरफ़ ऐसे फैला देंगे और इसके ऊपर हम अपना ब्रेड पकौड़ा रख देंगे। फ्लेम इसकी मीडियम रखनी है और अब हम थोड़ा सा ऑयल इसके ऊपर डाल देंगे और थोड़ा सा ऑयल इसके चारों तरफ़ भी डाल देंगे। दो मिनट हो गए हैं इसको बनते हुए, अब इसको पलट लेते हैं।
कितना बढ़िया ये सिक के तैयार हुआ है। दूसरी साइड से भी इसको सेक लेते हैं। और अब ये दूसरी साइड से भी सिक चुका है, देख लेते हैं। देखिए कितना बढ़िया है, दूसरी साइड से भी तैयार है बिल्कुल। अब इसके जो साइड्स हैं हमें ऐसे करके थोड़ा सा इसको ऐसे चारों तरफ से हमें सेक लेना है, जिससे कि बैटर जो साइड में रह गया है थोड़ा वो भी कुक हो जाए। बहुत आराम से इसको चारों तरफ से ऐसे घुमा घुमा के हम सेक लेंगे। चारों तरफ से सिक चुका है तो बिल्कुल रेडी है non fried bread pkora. देखिए कितना बढ़िया लग रहा है, खाने में भी उतना ही टेस्टी है। इसको सर्व कर लेते हैं। ये मैंने अमचूर की चटनी के साथ सर्व किया है। आप इसको सॉस के साथ भी खा सकते हैं या हरे धनिए की चटनी के साथ भी इसको सर्व कर सकते हैं। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और ऐसी और रेसिपीज़ के लिए देखते रहिए Aradhika ki cooking चैनल। मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो पसंद आए तो शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं ऐसी और इजी और टेस्टी रेसिपीज़ के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।